Hello student, welcome to the online class of maths student. Today we are discussing about the different type of lines and points. So let's begin this. Student, firstly we will know what is point. Point is a dot made with a sharp pencil. Point क्या होता है? एक डॉट होता है जो कि हम किसी भी एक शार्प पेंसिल से मेड करते हैं। पॉइंट के पास ना कोई लेंथ होती है और ना ही कोई ब्रेथ होती है, बस ये एक पोजीशन को शो करता है। क्लियर हुआ? तो मीन्स क्या होता है, एक शार्प पेंसिल से हम इस डॉट को यहाँ पे बनाते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ये बना दिया तो ये क्या हो गया, एक डॉट हो गया। और इसके पास ना तो कोई लेंथ है ना कोई ब्रेथ है, ये क्या कर रहा है, बस एक पोजीशन को शो कर रहा है। क्लियर हो गया स्टूडेंट? चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग लाइंस के बारे में। स्टूडेंट, जब हम नंबर ऑफ पॉइंट्स को ज्वाइन करते हैं देन बनता है लाइन। ठीक है student, as you can see here the definition of line. Line is a straight set of point that extended in opposite direction without ending. Means line का क्या होता है, कोई एंड नहीं होता, ये आगे बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। ना तो इसका स्टार्ट पॉइंट पता होता है और ना ही एंडिंग पॉइंट पता, पता होता है हमें लाइन का। नेक्स्ट है वर्ड रे। रे क्या होता है स्टूडेंट? रे में क्या होता है, एक तो हमें स्टार्ट पॉइंट पता होता है लेकिन इसकी एंडिंग पॉइंट नहीं पता होता, जिसे हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे डॉट से शो करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें ये पता है कि ये स्टार्ट कहाँ से हो रहा है लेकिन ये ख़त्म कहाँ पर होगा ये नहीं पता होता है रे में। ठीक है, लाइन में क्या होता है, हमें लाइन में ना तो उसका स्टार्ट पता होता है ना ही एंड पता होता है। रे में हमें उसका स्टार्ट पता होता है लेकिन एंड नहीं पता होता है। line segment में क्या होता है, line segment में हमें स्टार्ट भी पता होता है और उसका एंड भी पता होता है। किसी भी लाइन का जो एक छोटा सा पार्ट ले लेते हैं तो वो हो जाता है line segment. तो line segment में स्टार्ट एंड दोनों पता होता है और रे में हमें स्टार्ट पता होता है, एंड नहीं पता होता है, जबकि लाइन में हमें दोनों ही नहीं पता होता है। लाइन को स्टार्ट कहाँ से करना, उसका एंड कहाँ पर होना है, ये दोनों ही हमें पता नहीं होता है। तो स्टूडेंट, इस तरह से ये हो गई लाइन की डेफिनेशन और पॉइंट की डेफिनेशन। तो आप इन दोनों को ही अपनी कॉपी में क्या करेंगे, राइट करेंगे इन दोनों ही डेफिनेशन को। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ एंगल्स के बारे में सीखेंगे।